हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम कक्षा 10 विज्ञान विषय के अर्धवार्षिक परीक्षा के पेपर को सॉल्व करेंगे। हमने गणित और सामाजिक विज्ञान के पेपर को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। वो क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसकी लिंक दे दूंगा, वहां जाकर भी आप उन दोनों पेपर गणित और सामाजिक विज्ञान के पेपर के सॉल्यूशन को देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। हम बात कर रहे हैं विज्ञान विषय के अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर 2022-23 की। सबसे पहले बात करते हैं खंड ए के प्रश्नों की। पहला प्रश्न है, एल्केन श्रेणी का सामान्य सूत्र लिखिए। तो एल्केन श्रेणी का जो सामान्य सूत्र है वो है C N H two N plus two. ये आपका है एल्केन श्रेणी का सूत्र। दूसरा प्रश्न है, लार में पाए जाने वाले एंजाइम का नाम बताइए। तो उसका नाम है टाइलिन। क्या नाम है? टाइलिन। ठीक है, फिर है कमरे के ताप पर कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो वो धातु कौन सी है आप सब जानते होंगे, जिसे हम कहते हैं पारा या मरकरी। ठीक है, और उसका प्रतीक क्या है? एच जी। अगला, दो तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य के खाली स्थान को क्या कहते हैं? तो दो तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य जो खाली स्थान होता है उसे कहते हैं सिनेप्स। क्या कहते हैं? सिनेप्स। अगला प्रश्न है, प्रतिरोधकता का मात्रक लिखिए। तो जो प्रतिरोधकता का मात्रक है वो है आपका ओम मीटर। क्या है? ओम मीटर। ये आपके प्रतिरोधकता का मात्रक है। अगला प्रश्न है, नमामि गंगे कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो ये गंगा नदी के स्वच्छता से संबंधित है। किससे संबंधित है? गंगा नदी की स्वच्छता से। इस कार्यक्रम के अंतर्गत जो लक्ष्य रखा गया है कि गंगा नदी को प्रदूषण मुक्त बनाना है, तो किससे संबंधित है? गंगा नदी से संबंधित है। सातवां प्रश्न है, किन्हीं दो जीवाश्म ईंधनों के नाम बताइए। तो आप कोई भी दो लिख सकते हैं, कोयला और पेट्रोल। ठीक है, जो जीवाश्मों से प्राप्त होते हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 8, थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से होने वाले रोग का नाम लिखिए। आप लिख सकते हैं गेंगा रोग या फिर गलगंड रोग, एक ही नाम है। ठीक है, और थायरोक्सिन हार्मोन की कमी कब होती है? जब भोजन के अंदर आयोडीन की कमी हो जाती है। अगला है, द्विसंकर संकरण से प्राप्त।
एफ टू पीढ़ी के लक्षण प्रारूप अनुपात लिखिए, तो वो कितना था? नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक था। ठीक है, फिर अगला प्रश्न है, आरएच कारक की खोज किस प्रजाति के बंदर से हुई है? ठीक है, तो आरएच कारक की जो खोज हुई है उस बंदर की प्रजाति का नाम था मकाको रीसस। क्या नाम था? मकाको रीसस। अगला प्रश्न है, एक उदासीन विलयन का पीएच मान बताइए। तो कितना होता है? उदासीन विलयन की पीएच वैल्यू सात होती है। ठीक है, सात से कम अम्लीय विलयन की और सात से चौदह के बीच में क्षारीय विलयन की। तो ये था आपका खंड ए। आगे बढ़ते हैं खंड ब। मेथेन के दहन की अभिक्रिया लिखिए। तो मेथेन का सूत्र क्या होता है? सी एच फोर। जब इसको जलाते हैं ऑक्सीजन की उपस्थिति में तो क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड, आपका जल और क्या बनती है? ऊष्मा उत्पन्न होती है। ठीक है, जब मेथेन को ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊष्मा का निर्माण होता है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर के रक्त में अल्कोहल की कानूनी सीमा क्या निर्धारित की गई है? तो जो सीमा है वो प्रत्येक सौ एम एल यानी सौ मिलीलीटर रक्त के अंदर अल्कोहल का स्तर कितना होना चाहिए? तीस एम जी से यानी तीस मिलीग्राम से कम होना चाहिए। ये सरकार के द्वारा अल्कोहल की कानूनी सीमा निर्धारित की गई है कि प्रत्येक सौ एम एल रक्त यानी खून के अंदर अल्कोहल का जो स्तर है वो तीस मिलीग्राम से कम होना चाहिए। ठीक है, अगला, रेड लाइट, हेडलाइट पर पीले रंग का पेपर या टेप क्यों चिपकाते हैं? जो हेडलाइट होती है वाहनों के अंदर उसके ऊपर पीले रंग का पेपर या टेप क्यों चिपकाते हैं? तो देखें, ड्राइविंग के लिए स्वस्थ आंखों तथा एक अच्छी नजर का होना क्या है? अत्यावश्यक है। यानी ड्राइविंग के लिए स्वस्थ आंखों के साथ साथ एक अच्छी नजर का होना क्या है? बहुत ही जरूरी है। यदि कोई व्यक्ति रतौंधी या कम नजर से पीड़ित है तो उसके द्वारा रात्रि में ड्राइविंग करना क्या है? खतरनाक है। आंखों की दृष्टि से कोई भी रोग होने पर वाहन चलाने पर दुर्घटनाओं का खतरा क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। अतः ड्राइविंग लाइसेंस जारी करते समय आंखों की जांच क्या है? महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो इसी तरह से कि सामने वाले को अच्छे से दिखाई दे, ठीक है, और सामने वाला आपके अनुसार क्या करे, उचित प्रतिक्रिया दे, इस वजह से हेडलाइट पर पीले रंग का क्या चिपकाया जाता है? पेपर चिपकाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आधुनिक आवर्त नियम लिखिए। तो आधुनिक आवर्त नियम क्या कहता है कि तत्वों के रासायनिक और जो भौतिक गुण धर्म हैं वो उनकी परमाणु संख्या के क्या होते हैं? आवर्ती फलन होते हैं। आधुनिक आवर्त नियम क्या कहता है कि तत्वों के रासायनिक और भौतिक गुणधर्म उनके परमाणु की संख्या के क्या होते हैं? आवर्ती फलन होते हैं। अगला प्रश्न है, परिवर्तनशील संयोजकता प्रदर्शित करने वाले दो तत्वों के नाम बताइए। तो वो कौन से हैं? क्लोरीन, ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन। यानी ये एक से अधिक प्रकार की संयोजकता प्रदर्शित करते हैं।
अगला है प्रकाश के परावर्तन की परिभाषा। तो प्रकाश के परावर्तन की परिभाषा क्या है कि प्रकाश का किसी सतह से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट जाना क्या कहलाता है? प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। प्रकाश का किसी चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट जाना क्या कहलाता है? प्रकाश का परावर्तन। अगला है परावर्तन का एक नियम लिखिए। तो परावर्तन का पहला नियम है आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में क्या होते हैं? मौजूद होते हैं। और दूसरा नियम है आपतन कोण आई और परावर्तन कोण आर, यानी कोण आई बराबर क्या होता है? कोण आर होता है। अगला है प्रश्न संख्या सोलह, खडीन क्या है और वर्षा जल संग्रहण के दो लाभ बताने हैं। तो खडीन क्या है कि राजस्थान के अंदर जो पश्चिमी क्षेत्र है, विशेषकर जैसलमेर जिला, वहां पर पानी को संरक्षित करने की, ठीक है, पानी को इकट्ठा करने की, संरक्षित करने की एक विधि है, ठीक है, यानी जल संरक्षण और जल प्रबंधन हेतु अपनाई गई एक विधि है, ठीक है, खडीन। फिर वर्षा जल संग्रहण के दो लाभ क्या है? तो वर्षा के जल संग्रहण से ग्रामीण क्षेत्रों में जो कृषि उत्पादन और कृषकों की जो आय है वो क्या होती है? बढ़ती है। और दूसरा, वर्षा जल संग्रहण से कृषि उत्पादन पर जो सूखे का प्रभाव होता है वो क्या होता है? कम होता है और लोगों के लिए क्या होती है? पानी की जो उपलब्धता है वो सुनिश्चित होती है। अगला प्रश्न है, तंबाकू और मदिरा के सेवन से मानव स्वास्थ्य पर होने वाले एक कुप्रभाव को लिखिए। तो सिंपल सी बात है, तंबाकू और मदिरा के सेवन से कई प्रकार के रोग, जिसमें हृदय रोग हो गया, कैंसर हो गया, मधुमेह हो गया, पुरानी सांस की बीमारी होगी, ये कई सारे रोग क्या होते हैं, तंबाकू और मदिरा के सेवन से उत्पन्न होते हैं, ठीक है, अतः ये स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। अगला, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र। तो रासायनिक नाम क्या है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। रासायनिक सूत्र क्या है? C A O C L two. दो उपयोग क्या है? पहला तो विरंजक चूर्ण का उपयोग यानी आपके कॉटन यानी कपास और टेक्सटाइल उद्योगों में लिनन लॉन्ड्री में विरंजित कपड़ों को धोने के लिए किया जाता है और जल को सूक्ष्म जीवाणुओं से मुक्त करने में यानी रोगाणुरोधी बनाने के लिए विरंजक चूर्ण का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा ऑक्सीकारक के रूप में किया जाता है, इसके अलावा क्लोरोफॉर्म के निर्माण में किया जाता है, ठीक है, कई जगह विरंजक चूर्ण का उपयोग किया जाता है। अगला, जोधपुर के खेजड़ी गांव के चिपको आंदोलन का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो जो खेजड़ली गांव है वहां से इस आंदोलन की शुरुआत हुई। वो कहां पर है? जोधपुर में। और हुआ क्या कि राजस्थान के जिले जोधपुर में स्थित है और यह आंदोलन किससे संबंधित है? पर्यावरण संरक्षण के नेतृत्व में चलाया गया यह आंदोलन जोधपुर के खेजड़ली गांव में रहने वाली अमृता देवी के द्वारा सन 1730 में पर्यावरण को बचाने के नेतृत्व में चलाया गया था कि जब जोधपुर के शासक अभय सिंह ने जब अपने सैनिकों को खेजड़ी के पेड़ काटने के लिए आदेश दिया तो वो लोग खेजड़ी गांव चले गए और वहां पर जब पेड़, पेड़ों को काटना उन्होंने शुरू कर दिया और जब ये बात गांव के लोगों को पता चली तो अमृता देवी और उसकी जो पुत्रियां थी वो तीनों क्या हो गई, अमृता देवी और उसकी तीन पुत्रियां तीनों ही पेड़ों से आकर लिपट गई और सैनिकों ने पेड़ों के साथ उनको भी काट दिया। और धीरे धीरे ये खबर पूरे गांव में फैल गई और बिश्नोई समाज के लगभग तीन सौ तिरसठ लोगों ने इस विखंडित घटना के अंदर क्या कर दी, अपनी जान गंवा दी। ठीक है, तो यानी पेड़ों के, पेड़ों को कटाने से संबंधित ये आंदोलन संबंधित था कि जब राजा के हुक्म पर सैनिक पेड़ों को काटने पहुंचे तो लोग क्या हो गए, पेड़ों से जाकर छिपक गए और सैनिकों ने बिल्कुल मानवीयता को खोते हुए पेड़ों के साथ उन लोगों को भी क्या कर दिया, मौत के घाट उतार दिया। तो खेजली आंदोलन को इसी वजह से चिपको आंदोलन के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि पेड़ की कटाई को रोकने के लिए अमृता देवी और उसकी तीन पुत्रियों के द्वारा जंगल के सभी पेड़ों के पास जाकर उनसे वो क्या हो गई, प्रेम पूर्व लिपट कर खड़ी हो गई। ठीक है, लेकिन राजा के सैनिकों ने उन बच्चों पर और अमृता देवी पर कोई दया नहीं करते हुए उन्हें पेड़ के साथ क्या कर दिया, काट दिया और उनके साथ तीन सौ तिरसठ और लोगों ने क्या कर दिया, प्राणों को त्याग दिया था। अतः ये इतिहास में सबसे दुखद घटना मानी जाती है कि लगभग तीन सौ तिरसठ लोगों ने पेड़ों की खातिर अपनी जान को क्या कर दिया था, न्यौछावर कर दिया था। और इसी कारण से विश्व में एकमात्र वृक्ष मेला जोधपुर के खेजड़ली गांव में प्रतिवर्ष बढ़ता है। ठीक है, अगला है खंड स, निम्नलिखित के आईयूपीएसी नाम और संरचना सूत्र लिखिए। क्या लिखने हैं, आईयूपीएसी नाम और संरचना सूत्र लिखने हैं। तो जो आईयूपीएसी नाम है, आईयूपीएसी नाम C two S six, C three S six, C three H four. तो सी टू एस सिक्स इसका जो आईयूपीएसी नाम है वो है एथेन। क्या है, एथेन। इसका सूत्र कैसे होगा, ये कार्बन है, ठीक है, ये एल्केन श्रेणी का है, तो ये हो गया इसका सूत्र। तीसरा है सी थ्री एस सिक्स, तो ये आपका है प्रोपिन। ठीक है, प्रोपिन ये कैसे होगा, इस तरह, इस कार्बन के साथ कितने जुड़ेंगे, दो, और इस कार्बन के साथ एक, इसके साथ एक और दो और तीन, तो तीन और तीन छह, यानी कि ये हो गया आपका सी थ्री एस सिक्स। फिर सी थ्री एच फोर ये कौन सा है, प्रोपाइन। ठीक है, तो इसका कैसे बनेगा, ये कार्बन के बीच में त्रिआबंध, तो ये हो गया हाइड्रोजन आपका, ये तीन और चार, एक दो और तीन। ठीक है, ये आपका बीसवां प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, न्यूरॉन का नामांकित चित्र। तो ये तंत्रिका कोशिका या न्यूरॉन का आपको एक नामांकित चित्र कुछ इस तरह बनाना था। ठीक है, फिर आयोडीन युक्त नमक के उपयोग की सलाह क्यों दी जाती है? क्योंकि आयोडीन युक्त नमक के अंदर आयोडीन के क्या पाए जाते हैं? लवण पाए जाते हैं। और आयोडीन की जो आवश्यकता है, ये थायराइड ग्रंथि में थायरोक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए क्या है? जिम्मेदार है। इसके लिए आवश्यक है। थायरोक्सिन एक महत्वपूर्ण हार्मोन है, जो कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन के उपापचय को क्या करता है? कंट्रोल करता है। साथ ही साथ वृद्धि के संतुलन के लिए भी आवश्यक होता है। और यदि शरीर के अंदर थायरोक्सिन हार्मोन की कमी हो जाएगी तो गलगंड या घेंघा रोग उत्पन्न हो जाएगा। अगला, जैव चिकित्सीय अपशिष्ट, यानी जो डॉक्टर लोग होते हैं, उनका जो अपशिष्ट होता है, कचरा होता है, उससे होने वाले दो रोगों के नाम बताने हैं। तो हेपेटाइटिस बी और टिटनेस, ये जैव चिकित्सीय जो अपशिष्ट हैं, ठीक है, उनसे फैलने वाले रोग हैं। फिर जैव निम्नीकरणीय और अजैव निम्नीकरणीय में अंतर बताइए। तो इन दोनों के अंदर अंदर अंतर बताना है। तो वे अपशिष्ट पदार्थ जिनका जैविक कारकों यानी कीड़े मकोड़े छोटे सूक्ष्म जीवों के द्वारा अपघटन हो जाता है, उन्हें कहते हैं जैव निम्नीकरणीय अपशिष्ट, जैसे घरेलू कचरा, रुई, पट्टी और जैव चिकित्सीय कुछ अपशिष्ट। और वे अपशिष्ट पदार्थ जिनका जैविक कारकों के द्वारा अपघटन नहीं होता है, उन्हें कहते हैं अजैव निम्नीकरणीय अपशिष्ट, जैसे प्लास्टिक की बोतलें, पॉलीथीन, कांच, सीरीज़ आदि। अगला प्रश्न है, साबुनीकरण क्या है? साबुन और अपमार्जक का सूत्र लिखिए। तो सबसे पहले बात करते हैं साबुनीकरण की। तो जब वसा या तेल को NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म किया जाता है तो वसा या तेल के अणु क्या हो जाते हैं? विघटित हो जाते हैं। और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? साबुनीकरण कहते हैं, जिसके फलस्वरूप क्या बनता है? साबुन बनता है। मतलब हम कह सकते हैं वह अभिक्रिया जिसके परिणाम स्वरूप साबुन का निर्माण होता है, या वह प्रक्रिया जिसके परिणाम स्वरूप साबुन का निर्माण होता है, उस प्रक्रिया को कहते हैं साबुनीकरण। क्या कहते हैं? उस प्रक्रिया को कहते हैं साबुनीकरण। ठीक है, अब हमें बताना है साबुन का सूत्र और अपमार्जक का सूत्र। तो यहाँ पर लिख लेते हैं साबुन का सूत्र और दूसरा है आपका अपमार्जक का सूत्र। अपमार्जक का सूत्र, ठीक है, इन दोनों के आपको क्या लिखने हैं? सूत्र लिखने हैं। तो साबुन का सूत्र सबसे पहले देखते हैं। तो जो, जो साबुन का सूत्र होता है, आपने पढ़ा होगा साबुन उच्च वसीय अम्लों के क्या होते हैं? सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। साबुन क्या होते हैं? साबुन उच्च वसीय अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। तो साबुन का सूत्र हो जाएगा आपका C seventeen H thirty five C double O N A, ठीक है। और आपके अपमार्जक का सूत्र हो जाएगा C H three C H two के दस अणु, फिर C H two O S O three minus N A plus, ठीक है। ये सूत्र हो जाएगा आपके किसका? अपमार्जक का, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, दो प्रबल अम्ल और क्षारों के नाम लिखिए। तो दो प्रबल अम्ल कौन कौन से हैं? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल, H two S O four, ठीक है, ये सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र है। और प्रबल क्षार NaOH सोडियम हाइड्रोक्साइड और KOH पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 24 खंड द के अंदर उपरोक्त परिपथ में ए और बी के मध्य तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तो देखो इसमें ये तीनों कौन सी श्रेणी में है? तीनों समांतर श्रेणी में है, तो तीनों को समांतर श्रेणी के अंदर हम जोड़ देंगे। तो समांतर श्रेणी का सूत्र क्या होता है? वन अपॉन आर पी, यानी तुल्य प्रतिरोध बराबर one upon R one, one upon R two plus one upon R three. ये हो गया आपके समांतर श्रेणी का सूत्र। तो एक बटे में तीन, एक बटे में तीन, एक बटे में तीन, तीन का आ गया एलसीएम, ऊपर कितना हुआ one plus one plus one, यानी तीन बटा तीन, यानी कि एक। तो आपका जो तुल्य प्रतिरोध है वो कितना आ गया? एक ओम आ गया, ठीक है। फिर दूसरा, इसमें देखो पहले ये श्रेणी क्रम में है दोनों, तो पहले श्रेणी क्रम में, ठीक है, ये पाथ एक और ये पाथ टू, ठीक है। तो पाथ वन का पहले निकाल लेते हैं। तो श्रेणी क्रम के लिए आर पी वन, ठीक है, सबसे पहले पाथ वन का R one plus R two, यानी कि two ohm plus two ohm, यानी कि कितना आ गया फोर ओम। फिर आर पी टू यानी द्वितीय पाथ का ये वाले का, इसका भी कितना आ गया two ohm plus two ohm, यानी कि फोर ओम। अब देखो कैसे होगा, अब, अब आपके ये श्रेणी बन गई। अब यहां पर एक ये वाला हो जाएगा और एक ऐसे, और ये कैसे हो जाएंगे अब समांतर क्रम में। ये हो गया फोर ओम का, ये भी हो गया फोर ओम का, ठीक है। तो अब तुल्य प्रतिरोध क्या होगा, one upon R P equal to one upon four plus one upon four. तो वन अपॉन आर पी यानी तुल्य प्रतिरोध बराबर कितना हो गया two upon four. Two upon four का मतलब कितना है एक बटा दो, वन अपॉन आर पी बराबर एक बटा दो, इसको उल्टा कर लेंगे, आर पी बराबर कितना आ जाएगा टू ओम, यही आपका उत्तर हो जाएगा। पहले हमने क्या लगाया, इधर श्रेणी क्रम का लगाया सूत्र, और फिर हमने कौन सा लगाया समांतर क्रम का, ठीक है। इस तरह ये आपको तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना था। आगे बढ़ते हैं, हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम और पोटेशियम तत्वों को परमाणु आकार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करना है। तो देखो ये चारों एक ही वर्ग के तत्व है, क्योंकि इनके बाहरी कोश में सबके जो संयोजक इलेक्ट्रॉन है वो कितना है, एक है। क्योंकि देखो हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, हाइड्रोजन का एक होता है, लिथियम का कितना होता है तीन, यानी दो और एक, सोडियम का कितना होता है ग्यारह, यानी दो आठ और एक, और आपके पोटेशियम, पोटेशियम का कितना होता है उन्नीस, यानी कि दो आठ आठ और एक। तो सबके बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये सभी समान वर्ग के तत्व है। और समान वर्ग के तत्व है मतलब वर्ग में जब हम ऊपर से नीचे की ओर जाते हैं तो जो त्रिज्या है वो क्या होती है? वो बढ़ती जाती है, क्योंकि कोषों का आकार बढ़ता जाता है। देखो इसमें एक कोष है, इसमें दो, इसमें तीन और इसमें चार। तो सबसे जो कम परमाणु त्रिज्या है या आकार है वो हाइड्रोजन का, फिर लिथियम का, फिर सोडियम का, और सबसे अधिक किसका होगा? पोटेशियम का आकार होगा। ठीक है, तो हाइड्रोजन से ज्यादा किसका है? लिथियम का, लिथियम से ज्यादा सोडियम का और सोडियम से ज्यादा पोटेशियम का। सबसे ज्यादा जो परमाणु आकार है वो पोटेशियम का होगा। अगला प्रश्न है, थॉम्सन का परमाणु मॉडल क्या है, समझाइए। तो थॉम्सन के परमाणु मॉडल के अनुसार परमाणु क्या है? परमाणु एक धनावेश का गोला है और जिसमें इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन जगह जगह पर मौजूद होते हैं। दूसरा उन्होंने क्या बताया कि परमाणु के अंदर जो धनावेश हैं, धनावेश युक्त प्रोटॉन और ऋणावेश युक्त प्रोटॉन, ऋणावेश युक्त इलेक्ट्रॉन का मान क्या होता है? आपस में समान होता है। थॉम्सन ने दूसरा क्या कहा कि जितने परमाणु के अंदर धनावेशित भाग है उतना को उतना भाग होता है ऋणावेशित। इसी वजह से परमाणु क्या होता है? परमाणु मूल रूप से उदासीन होता है। ठीक है, और थॉम्सन के परमाणु मॉडल की जो संरचना थी वो किसके समान दिखाई देती थी? बिल्कुल तरबूज के समान, जिसमें प्रोटॉन की तरह तरबूज का लाल खाने वाला भाग और इलेक्ट्रॉन की तुलना उन्होंने किससे की? तरबूज के बीजों से की, और इसी वजह से इसे प्लम पुडिंग मॉडल के नाम से भी जाना जाता था। ठीक है, फिर अगला उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र, तो ये आपको चित्र बनाना था। फिर मूत्र निर्माण को समझाइए, तो मूत्र निर्माण की क्रियाविधि बतानी थी। तो क्या होता है कि हमारा जो वक्रक है उस वक्रक में वक्रक धमनी के द्वारा रक्त क्या होता है? पहुंचता है। हमारे किडनी के अंदर जो रक्त है वो किसके जरिए पहुंचता है? वक्रक धमनी के द्वारा। तो वक्रकीय धमनी से रक्त असंख्य कुंडलित कोशिका गुच्छों में पहुंचता है, जिससे जो कहां पर स्थित होते हैं? बोमेन संपुट में स्थित होते हैं। और यहीं पर रक्त से छनकर जल और उसमें विलय ग्लूकोज, यूरिया, यूरिक अम्ल आदि छनित के रूप में क्या हो जाते हैं? बाहर आ जाते हैं। बोमेन संपुट के अंदर से जो रक्त है वो छन जाता है और उससे जल और ग्लूकोज, यूरिया, यूरिक अम्ल जो चीजें क्या हो जाती है, अलग हो जाती है। और यह छनित जो पदार्थ है यह अत्यंत छोटी छोटी नलिकाओं से क्या होकर होकर गुजरते हैं, और जहां पर ग्लूकोज और अन्य उपयोगी लवणों का पुनः क्या होता है? अवशोषण। और बाकी जो शुद्ध रक्त है वो वक्रकीय शिराओं के द्वारा पुनः रक्त के अंदर भेज दिया जाता है, और शेष जो द्रव बच जाता है जिसे क्या कहते हैं? मूत्र कहते हैं। और इस प्रकार मानव के अंदर क्या होता है? मूत्र का निर्माण होता है। ठीक है, ये मैंने जो चैप्टर की जब व्याख्या पढ़ाई है तो बहुत अच्छे से चित्र के जरिए समझा रखा है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार वो क्लास जरूर देखें। अगला है फ्लेमिंग का वाम हस्त का नियम लिखिए। तो फ्लेमिंग का जो वाम हस्त का नियम है वो क्या कहता है कि अपने बाएं हाथ के अंगूठे, तर्जनी की मध्य अंगुली, तर्जनी और मध्य अंगुली, अपने बाएं हाथ के अंगूठे, तर्जनी अंगुली और मध्य अंगुली को इस प्रकार फैलाओ कि वो तीनों क्या हो, परस्पर लंबवत हो, 90 डिग्री के कोण पर हो। तो ऐसी स्थिति में जो तर्जनी अंगुली है वो चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाएगी, जो मध्य अंगुली है वो धारा के प्रवाह को बताएगी, और जो अंगूठा है वो चालक की दिशा को प्रदर्शित करेगा। ठीक है, अंगूठा किसको प्रदर्शित करेगा? अंगूठा चालक की दिशा को, तर्जनी आपकी चुंबकीय क्षेत्र को, और जो मध्यमा है वो विद्युत धारा की दिशा को प्रदर्शित करेगी। ठीक है, ये था फ्लेमिंग का वाम हस्त का नियम।
फिर विद्युत जनित्र का नामांकित चित्र, तो ये आपको विद्युत जनरेटर का एक नामांकित चित्र बनाना था, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, आनुवांशिक विभिन्नता से आप क्या समझते हैं और सब स्थानीय संरक्षण और बहिस्थानीय संरक्षण को समझाइए। तो देखो आनुवांशिक विविधता का मतलब क्या है कि एक ही प्रजाति के विभिन्न सदस्यों के मध्य जिन के कारण पाई जाने वाली जो विभिन्नता है उसको बोलते हैं आनुवांशिक विभिन्नता। एक ही प्रजाति के विभिन्न सदस्यों के बीच में जीन के कारण पाई जाने वाली जो विभिन्नता है उसको बोलते हैं आनुवांशिक विविधता। अब सब स्थानीय संरक्षण और बहिस्थानीय, देखो सब का मतलब है अपना, यानी अपने ही स्थान पर संरक्षण, और बहि का मतलब है बाहर, स्थान का मतलब वही जगह, ठीक है। तो सब स्थानीय संरक्षण का मतलब है कि जब जैव विविधता को उसके प्राकृतिक पर्यावरण में संरक्षित करना, जब किसी भी जैव विविधता को यानी जैव को, चाहे वो जीव हो या पेड़ पौधे हो, यानी किसी भी जीव को उसके ही प्राकृतिक पर्यावरण में संरक्षित करना क्या कहलाता है, सब स्थानीय संरक्षण। और इसके लिए प्राकृतिक आवास स्थानों को सुरक्षित क्षेत्र घोषित कर दिया गया है। सब स्थानीय संरक्षण के अंतर्गत बायोस्फीयर रिजर्व, राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य, वेटलैंड्स, मैंग्रोव वनस्पति आदि आते हैं। दूसरा है बहिस्थानीय संरक्षण, यानी किसी भी जीव का संरक्षण उसके प्राकृतिक स्थान के बजाय किसी दूसरे जगह पर करना। तो जीवों का संरक्षण सब स्थानीय संरक्षण सबसे अच्छा होता है, अतः प्राकृतिक रूप से किया गया संरक्षण अच्छा होता है। परंतु जब कभी इस प्रकार का संरक्षण संभव नहीं होता है तो वानस्पतिक उद्यानों और विशेष वृक्ष संरक्षण में, विशेष वृक्ष संग्रहण में बहिस्थानीय संरक्षण संभव है, ठीक है। यानी जीवों का उनके मूल स्थान से किसी दूसरी जगह पर संरक्षण करना वो कहलाता है बहिस्थानीय संरक्षण। इस प्रकार का संरक्षण पौधों में उद्यानों के रूप में, जबकि प्राणियों में चिड़ियाघरों के रूप में किया जाता है, ठीक है। अगला, स्वपरागण और परपरागण में अंतर। तो पहला जो पॉइंट है स्वपरागण का, यह क्रिया केवल द्विलिंगी पुष्पों में पाई जाती है जिसमें नर और मादा दोनों मौजूद होते हैं। परपरागण, यह क्रिया दोनों एक लिंगी अथवा द्विलिंगी प्रकार के पुष्पों में होती है, ये दोनों ही प्रकार के पुष्पों में हो सकती है। स्वपरागण के अंदर जो पुष्प पाए जाते हैं वो रंगीन होते हैं और गंधहीन, जबकि पर परागण वाले जो पुष्प हैं वो रंगीन होते हैं और सुगंधित होते हैं। स्वपरागण की जो क्रिया है वो एक पुष्प के परागण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर क्या होते हैं, गिरते हैं, जबकि परपरागण के अंदर एक पुष्प के परागण अपनी ही जाति के अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं, ठीक है। स्वपरागण में क्या होता है, इस प्रकार की क्रिया में किसी माध्यम या साधन की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन परपरागण में वायु, जल, कीट आदि के माध्यम से क्या होती है, परागण की क्रिया होती है।
फिर स्वपरागण से उत्पन्न जो पौधे हैं वो कमजोर होते हैं और अस्वस्थ होते हैं, जबकि परपरागण परपरागण की क्रिया से उत्पन्न पौधे स्वस्थ और कैसे होते हैं, पुष्ट होते हैं। ठीक है, अगला, निषेचन किसे कहते हैं और मानव में निषेचन की क्रिया किस अंग में होती है? तो नर और मादा युग्मक यानी नर शुक्राणु और मादा अंडाणु के मिलने या संलयन की जो प्रक्रिया है और उससे जो युग्मनज बनता है उसके बनने की क्रिया क्या कहलाती है, निषेचन। जिसमें क्या होता है, नर के शुक्राणु और मादा के अंडाणु क्या होते हैं, आपस में संपर्क में आते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से युग्मनज का निर्माण होता है। अतः अंडाणु और शुक्राणु का जो मिलन है, जो मिलन या संलयन है, वही कहलाता है निषेचन। और मानव शरीर में ये जो मादा का जो प्रजनन तंत्र होता है उसके अंदर जो फैलोपियन ट्यूब, जिसे हम डिंबवाही क्या कहते हैं, डिंबवाही नलिका कहते हैं, क्या कहते हैं, अंडवाहिनी या डिंबवाही नलिका कहते हैं, उसके अंदर निषेचन की क्रिया होती है। फिर आपको मानव नेत्र का एक चित्र बनाना था, तो ये इस तरह आपको मानव नेत्र का एक नामांकित चित्र बनाना था। फिर निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष के कारण और निवारण लिखिए। तो सबसे पहले बात करते हैं निकट दृष्टि दोष की। इस दोष में क्या होता है कि निकट की वस्तु तो साफ दिखाई देती है, लेकिन दूर की वस्तु साफ दिखाई नहीं देती है। इसका कारण क्या है? तो कारण है या तो लेंस से रेटिना तक की जो दूरी है वो बढ़ जाती है, मतलब नेत्र गोलक होता है उसकी जो त्रिज्या है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। ठीक है, पहला कारण ये हो सकता है। दूसरा, लेंस के पृष्ठों की जो वक्रता त्रिज्या होती है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। यानी लेंस का या तो मोटा हो जाना, लेंस का मोटा हो जाना, जिसकी वजह से उसकी फोकस दूरी क्या हो जाती है, जिसकी वजह से उसकी फोकस दूरी कम हो जाती है। अब इसका निवारण कैसे कर सकते हैं? इस दोष को निवारण करने हेतु हम क्या करते हैं, उचित क्षमता का एक अवतल लेंस का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? उचित क्षमता के एक अवतल लेंस का उपयोग करते हैं। फिर बात करते हैं दूरदृष्टि दोष। इसमें क्या होता है, इसमें दूर की वस्तु तो साफ दिखाई देती है, लेकिन पास की वस्तु यानी निकट की वस्तु साफ दिखाई नहीं देती है। कारण क्या है, नेत्र से जो रेटिना की दूरी है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, यानी नेत्र के गोले की जो त्रिज्या है वो कम हो जाती है। और या फिर लेंस के पृष्ठों की जो वक्रता है वो कम हो जाती है, यानी लेंस क्या हो जाता है, पतला हो जाता है, जिससे फोकस दूरी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। और इस वजह से जो प्रतिबिंब है वो क्या बनता है, रेटिना से पीछे बनने लगता है। अब दूरदृष्टि दोष में होता क्या है, इसके निवारण के लिए हम उचित क्षमता के एक उत्तल लेंस का क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। ठीक है, ताकि प्रतिबिंब रेटिना पर बने। अगला, एक चार ओम प्रतिरोध में दस एम्पियर की धारा दो सेकंड में प्रवाहित होती है, तो ऊष्मा की मात्रा, तो इसका क्या क्या दिया हुआ है, आर दिया हुआ है, आर प्रतिरोध दिया हुआ है चार ओम, धारा आई का मान दिया हुआ है दस एम्पियर, समय का मान दिया हुआ है दो सेकंड। तो ऊष्मा का मान H equal to क्या होता है, I square R T. I का मान कितना है दस गुणा दस, आर का मान कितना है चार, टी का मान कितना है दो, ये कितना हो गया चार दूनी आठ और ये हो गया सौ, यानी आठ सौ जूल।
ठीक है, अगला, परिनालिका क्या है और परिनालिका से विद्युत चुंबक कैसे प्राप्त करते हैं? तो परिनालिका क्या है? जब हम कागज या गत्ते की बेलनाकार नली को लेकर उसके ऊपर तांबे के विद्युत रोधी तारों को लपेट लेते हैं तो एक लंबी कुंडली का क्या होता है, निर्माण होता है, उसी का बोलते हैं परिनालिका बोलते हैं। जैसे देखो ये कागज या गत्ते का कोई बेलनाकार सीट है, वो नली ले ली हमने और इसके ऊपर तांबे के विद्युत रोधी तारों को बिल्कुल लपेट दिया, तो इस प्रकार की जो ये संरचना है ये कहलाती है परिनालिका। ठीक है, अब इस परिनालिका से विद्युत चुंबक कैसे बना सकते हैं? तो हमने परिनालिका को एक सेल से संयोजित किया है, इधर एक कुंजी है और इसको बीच में एक दृढ़ आधार से क्या कर दिया है, बांध दिया है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, जब परिनालिका में धारा प्रवाहित की जाती है तो परिनालिका में क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। इस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होती है, समान होती है और बाहर के चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे का क्या करते हैं, विरोध करते हैं, और इसी कारण से चुंबकीय क्षेत्र का मान बाहरी बिंदुओं पर कम होता है और अंदर वाले भाग में क्या होता है, ज्यादा होता है। मतलब हम परिनालिका को विद्युत चुंबक कैसे बना सकते हैं, इसमें धारा को प्रवाहित करके। ठीक है, जब हम इसको किसी परिपथ से जोड़ देंगे और जब इसमें विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो क्या हो जाएगा, परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा और ये एक विद्युत चुंबक की भांति कार्य करेगा। अगला, नर और मादा जनन हार्मोन के नाम। तो नर हार्मोन का नाम क्या है, टेस्टोस्टेरोन। काम क्या करता है, शुक्राणुओं का निर्माण करता है। मादा हार्मोन का नाम क्या है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन। जो एस्ट्रोजन है उसका काम क्या है, द्वितीय लैंगिक लक्षणों का विकास और जनन शक्ति का विकास। और जो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन है उसका कार्य क्या है, उसका कार्य है भ्रूण के विकास में सहायक और भ्रूण के पोषण में सहायता करना। ये किसका काम है, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का। अगला प्रश्न है, मादा जनन तंत्र का नामांकित चित्र। ये आपको चित्र बनाना था एक मादा जनन तंत्र का। फिर प्रतिवर्ती क्रिया का उदाहरण। तो प्रतिवर्ती क्रिया क्या होती है, जो बाहरी उद्दीपन होते हैं, ठीक है, बाहरी उद्दीपनों के प्रति जो हमारा मस्तिष्क बिना कोई सोचे समझे तुरंत से जो प्रतिक्रिया करता है उसको बोलते हैं प्रतिवर्ती क्रिया। ठीक है, यानी किसी बाह्य उद्दीपन की अनुक्रिया के स्वरूप बिना मस्तिष्क की जानकारी के कुछ भी घटना का अकस्मात हो जाना क्या कहलाता है, प्रतिवर्ती क्रिया। जैसे सांप को बिल्कुल अचानक देखते ही एकाएक कूदकर हम क्या हो जाते हैं, पीछे हट जाते हैं। यहाँ सर्प ने क्या उद्दीपन का कार्य किया है, यहाँ पर सर्प ने किसका कार्य किया है, उद्दीपन का मतलब है हमें संकेत देने का काम किया है। और चौंक कर कूदना ये कैसी क्रिया है, ये एक अनैच्छिक क्रिया है, इसमें मस्तिष्क या मेरुदंड की कोई भूमिका नहीं है, इसके लिए हमें मस्तिष्क ने कोई प्रेरणा नहीं दी है। तो ऐसी अनैच्छिक क्रियाओं को क्या कहते हैं, प्रतिवृत्ति क्रिया कहते हैं, जिसके अंदर मस्तिष्क का कोई योगदान नहीं होता है। जैसे छींक आना, ठीक है, भोजन को देख के, स्वादिष्ट भोजन को देख के लार का टपकना, ये क्या है, ये प्रतिवर्ती क्रियाओं के उदाहरण है। तो इस प्रकार हमने आपके विज्ञान विषय के अर्धवार्षिक पेपर को बहुत अच्छे से सॉल्व कर लिया है। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्न आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।